अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, Zaki Goat Farm में आपका स्वागत है। दोस्तों एक बार फिर मैं आपके सामने नई वीडियो लेकर हाजिर हूँ। मेरा नाम है मोहम्मद ज़ियाद। उम्मीद है आप दोस्त भी खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं हर रोज़ बकरा और बकरी के सेल की वीडियो लेके आता हूँ, जिसे आप दोस्त काफ़ी पसंद करते हैं, लाइक और शेयर भी करते हैं। इसके लिए आप तमाम साथियों का शुक्रिया। दोस्तों आज मैं हूँ ज़िला आज़मगढ़ का एक बहुत ही मशहूर गांव है Aawak, वहीं पे मैं आया हूँ और वहाँ पे एक बहुत ही अच्छा और शानदार गोट फार्म है, barbari goat farm Rahil भाई का। उन्हीं के गोट फार्म की बकरियाँ आपको दिखा रहा हूँ। और इनके यहाँ बकरियाँ जो आई हैं, ये इटावा के गुड्डू भाई जो बर्बरी किंग के, के नाम से मशहूर हैं और जाने जाते हैं। गुड्डू भाई किसी परिचय के मोहताज नहीं हैं। अभी मैं आपको गुड्डू भाई से भी मिलवाता हूं और उनसे पूछता हूं कि आज वो आज़मगढ़ में कितनी बकरियां लेके आए हैं, क्योंकि अक्सर आज़मगढ़ में इटावा से या मथुरा से बर्बरी बकरियां आती हैं। बर्बरी बकरियों का शौक़ करने वाले बहुत सारे लोग हैं। आदाब अर्ज़ गुड्डू भाई, क्या हाल चाल है गुड्डू भाई?
आदाब जकी भाई, बस बढ़िया है, अपने बताएं जकी भाई।
ठीक है भाई। गुड्डू भाई, आप सबसे पहले आप अपना परिचय दे दीजिए। जो नए हमारे सब्सक्राइबर भाई हैं वो अगर न जानते हों तो उन्हें ये पता चल जाए कि बर्बरी किंग इटावा में कौन है।
ये तो आप ही बता सकते हो, <laughs> हमारा बताने का कोई मतलब नहीं, लोग ये समझेंगे ये अपना प्रचार प्रसार कर रहे हैं।
नहीं नहीं, प्रचार प्रसार वाली बात नहीं है भाई। ज़्यादातर जितनी आज़मगढ़ में बर्बरी बकरी आती हैं तो आप ही के माध्यम से आती हैं बकरियां, चाहे नए गोट फार्मर ले, लें आपसे या जो पुराने गोट फार्मर हैं वो लें आपसे।
जी
गुड्डू भाई, आज आप आज़मगढ़ आए हैं तो आज आप आज़मगढ़ कितनी बकरियां लेके आए हैं?
जी। चालीस बकरी लेके आए हैं
चालीस बकरी किसके यहाँ लेके आए हैं गुड्डू भाई?
राहिल भाई के यहाँ Aawak में।
Aawak में। तो इससे पहले भी राहिल भाई को आपने बकरी दी थी?
जी, चार पांच बार आ चुकी है।
जी। तो वो उन- ये जो सारी बकरियां हैं, ये सारी बकरियां आप ही ने दिया है?
जी।
और ये बकरी अपने यहाँ से सेल करते हैं या इनका ब्रीडिंग सेटअप है?
नहीं, इन, इन्होंने अपना ब्रीडिंग सेटअप बनाया है, ये सेल नहीं करते, ये जब इनके बच्चे होंगे तो सेल करेंगे।
जी। जी। गुड्डू भाई, एक चीज़ ये है कि जितना तेज़ी से बर्बरी गोट फार्म खुलता है उतना ही तेज़ी से बंद क्यों हो जाता है?
अभी तो सेल
यहाँ आपके यहाँ से जो बकरियाँ आती हैं, रास्ते में ही या तो रास्ते के थकान के वजह से या फिर किसी और वजह से ज़्यादातर बकरियों को पीपीआर हो जाता है, जिससे किसान भाई बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। इसकी कुछ वजह बताइए आप अपने यहाँ। आपकी बकरी यहाँ आके बीमार पड़ती है या आप वैक्सीनेशन करके देते हैं?
नहीं, ऐसा ऐसा कुछ नहीं जियाद भाई। कुछ लोग ना समझें, जो समझ नहीं पाते हैं, वो इधर उधर से बगैर वैक्सीन के बकरी ले आते हैं, जिससे क्या होता है, सफ़र करने के बाद बकरी थकान मान जाती है।
जी। जी। जी।
कुछ लोगों को जानकारी नहीं है तो खाना वाना उल्टा सीधा दे देते हैं, आते ही पानी पिला देते हैं या कुछ कर देते हैं, जिससे बकरी थकान मान के बुखार मान जाती है।
जी। जी।
बुखार में जुकाम हो जाता है और ये लक्षण होते हैं पीपीआर के।
हम्म। जी।
नए लोग जान नहीं पाते, एक दो दिन बाद उसको पीपीआर हो जाता है, वो समझते हैं कि बुखार आ गया, तब तक पूरे फार्म में पीपीआर फैल जाता है।
हम्म। जी।
तो हमारे यहाँ से जो बकरी आती है वो वैक्सीनेटेड आती है, न तो वो थकान मानती है न बुखार मानती है।
जी। तो आप गांव से बकरी खरीद के फार्मरों को देते हैं या आपके यहाँ खुद फार्म है?
नहीं नहीं नहीं, हम गांव से अपने यहाँ इकट्ठी करते हैं,
जी, फिर वैक्सीनेशन करके उसके बाद सेल करते हैं।
वैक्सीनेशन करके उसके बाद सामने वाले को देते हैं, इससे उसके यहाँ बकरी न तो मरती है न फार्म बंद होता है।
जी। जी। गुड्डू भाई, आज आप जो बकरियां लाए हैं उसमें से कुछ बकरियां दिखा दीजिए ताकि जो और आपसे बकरी लेने वाले लोग हैं वो भी अगर आपसे बकरी लें तो ले सकें आपसे।
जी
दोस्तों ये देखें, ये एक बर्बरी की बहुत ही टॉप क्वालिटी की और शानदार बर्बरी बकरी है।
देखिए जियाद भाई।
अच्छा खासा इसमें दूध है और अडर की साइज़ भी आप देख सकते हैं और कलर भी इसका माशाल्लाह बहुत ही शानदार है। इसके बारे में गुड्डू भाई से पूछते हैं। गुड्डू भाई, ये जो बकरी है, अगर इस टाइप की बकरी लेनी हो किसी को तो इस टाइप की बकरी कितने रेंज तक की मिल जाएगी?
जी। जी, ये दस से बारह हज़ार के बीच में मिल जाएगी जियाद भाई।
ऐसी बकरी?
जी।
और ऐसी बकरी के लिए जब आदमी फ़ोन करते हैं तो फिर बीस हज़ार बाईस हज़ार रुपये आप लोग रेट बताएं बताते हैं, इसके इसके लिए आप क्या कहेंगे?
हम तो नहीं बताए हैं, लोग बताते हैं इस तरह की।
जैसे लोग हमसे शिकायत भी करते हैं कि भाई वीडियो में बताते हैं लोग कुछ और और दिखाते हैं कुछ और।
जी।
और दिखाइए गुड्डू भाई बकरी।
हमारे यहाँ तो जियाद भाई जो दिखाया जाता है वही किया जाता है।
देखिए ये ये जो बर्बरी बकरी है, ये इस लाट में आई है या इससे पहले वाले लाट में आई है?
देखिए नहीं, ये इससे पहले वाले लॉट में आई थी जियाद भाई।
जी दोस्तों, ये देखें काफ़ी अच्छी और शानदार बकरी है और इससे पहले के लाट में ये आई हुई बकरी है। ये देखें।
इसने इसने एक वो देखो ब्रीडर दिया है, वो देखो पाँच है ये तो, ये पाँच है, एक ब्रीडर इधर गया है।
जी। जी।
अच्छी क्वालिटी की ये पहचान होती है देखो।
जी।
अगर
गुड्डू भाई, अगर इस टाइप की बकरियां आपसे कोई दस बीस पच्चीस पचास लेना चाहे तो आप उसे अवेलेबल करवा देंगे गुड्डू भाई?
जी। बिल्कुल हो जाएगी, बिल्कुल हो जाएगी।
गुड्डू भाई, आप अपना नंबर बता दीजिए।
मेरा नंबर है सत्तानवे इकसठ दस सोलह तेरह।
जी दोस्तों, आपको मिलवाते हैं दोस्तों, इस फार्म के ऑनर से मिलवाते हैं आपको और इनसे पूछेंगे कि गुड्डू भाई ने जैसा कि कहा है कि कई बार वो बकरी यहाँ पे दे चुके हैं, तो भाई जो भी बकरी देता है अपनी, वो ये नहीं कहेगा कि नहीं मैंने बकरी ख़राब दी है, क्योंकि कोई भी आदमी अपनी बुराई खुद से नहीं करता है। ये तो सामने वाला डिसाइड करता है कि अच्छा माल दिए हैं या हल्का माल दिए हैं। तो आइए इस फार्म के ऑनर से मिलवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम औकाब भाई।
वालेकुम
भाई साहब कैसे हैं? ठीक ठाक हैं?
ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह।
ये ये बताइए औकाब भाई कि ये जो आपका फार्म है, आप अपने फार्म का नाम बता दीजिए और जगह बता दीजिए। खैर मैंने तो वीडियो में शुरुआत में ही बताया है।
मेरा नाम farm Abu Rahil goat farm से चलता है और ये जगह आवाक गांव है आजमगढ़ ज़िले में।
जी राहिल भाई, औकाब भाई ये बताइए कि ये जो आपकी सारी बकरियां हैं, ये आप बकरी सब कहाँ से लाए थे?
जी। जी। ये इटावा से आई हैं, गुड्डू भाई के यहाँ से कुछ आई हैं, कुछ और जगह से भी आई हैं।
ज़्यादातर मतलब गुड्डू भाई के यहाँ से आई। तो गुड्डू भाई जो बकरी आपको दिए हैं, इसमें ये बकरी आपको अच्छी दिए थे या बीमार और मतलब उल्टी पलटी बकरी करके दिए?
हम्म। नहीं, बकरी तो अच्छी थी।
बकरी इनकी अच्छी थी। इनसे आप, इन्होंने कहा है कि कई बार माल इन्होंने आपको दिया है, तो सारा माल इनका अच्छा था औकाब भाई।
जी जी। जी जी।
ये जो आपकी बकरियां हैं औकाब भाई, माशाअल्लाह सभी बकरियां काफ़ी अच्छी हैं, तो इसमें से आप कुछ बकरी कोई हमारे शौकीन भाई लेना चाहें तो आप उसे सेल करेंगे?
हम्म। नहीं जद भाई, सेल के लिए अभी हम नहीं, हमारा ब्रीडिंग सेटअप है।
जी।
हाँ, हमारे पास बच्चे हैं, कुछ कुछ दिन बाद बड़े हो जाएंगे तो फिर हम उसको सेल करेंगे।
जी दोस्तों, ये देखें, ये राहिल भाई के यहाँ जो छोटे बच्चे हैं, ये जब बड़े हो जाएंगे तो इंशाअल्लाह मैं मैं आके इनके यहाँ की वीडियो बनाऊंगा और आप दोस्तों को इससे रूबरू भी करवाऊंगा कि ये अब सेल के लिए तैयार हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, क्योंकि आपकी इस छोटी सी कोशिश से हमारा हौसला बढ़ता है। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़ दोस्तों।